लेटेस्ट अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें। देश में फैले कोरोना संकट के चलते बीजेपी खेमे से बड़ी खबर सामने आ रही है। भाजपा नेता ज्योतिरादित्य सिंधिया और उनकी मां माधवी राजे की तबीयत बिगड़ गई है। मिली जानकारी के अनुसार दोनों कोरोना संक्रमण की गिरफ्त में आ गए हैं। उन्हें बुखार और गले में खराश की समस्या थी, जिसके बाद उनका कोरोना टेस्ट करवाया गया, जिसकी रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। बताया जा रहा है कि सिंधिया और उनकी मां को दिल्ली साकेत के मैक्स अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। ज्योतिरादित्य सिंधिया में कोरोना संक्रमण के शुरुआती लक्षण दिखाई दिए थे, लेकिन उनकी मां में किसी तरह के कोई लक्षण नहीं थे। लेकिन आज सामने आई टेस्ट रिपोर्ट में दोनों पॉजिटिव पाए गए हैं। भाजपा नेता सिंधिया और उनकी मां के संक्रमण की चपेट में आने के बाद कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग शुरू कर दी गई है। उनके संपर्क में आए लोगों को क्वारंटाइन किया जा रहा है। उनके पूरे परिवार की स्वास्थ्य जांच की जा रही है। साथ ही डॉक्टर यह पता लगाने में जुट गए हैं कि भाजपा नेता और उनकी मां संक्रमण की चपेट में कैसे आए। बता दें कि इससे पहले भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता संबित पात्रा भी कोरोना वायरस की चपेट में आ गए थे। उन्हें गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में भर्ती करवाया गया था, जहां उनकी कोरोना संक्रमण की रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी। हालांकि संबित पात्रा ने कोरोना संक्रमण को मात दे दी है और वे 8 जून को अस्पताल से डिस्चार्ज हो गए हैं। हालांकि एहतियातन उन्हें अभी घर पर ही क्वारंटाइन में रहना होगा।